नमस्कार दोस्तो मैं मुकुंद्र राउत आपका स्वागत है लॉंड्रे नॉलेज और केमिकस में दोस्तो ये ग्रीस का दाग है ये कैसे निकलना देख लेते हैं और ये जो है ये बलड स्टेन है ये कैसे निकलना ये भी देख लेंगे ये देख सकते हैं ये आईल बांड हो या ऐल पेंट होगा यह दाग किस तरह से निकलना यह भी देख लेंगे और यह जो है यह ग्रीस के दाग है यह कैसे निकलना यह भी देख लेंगे तो दोस्तों स्टेप बार स्टेप चलते हैं तो देख लेते हैं यह ग्रीस का दाग है तो यह ग्रीस का दाग किस तरह से निक सकते हैं यसी आई और एक्सल के भरोसे पर आप बिल्कुल गैरांटी दे सकते हैं आपने कस्टमबर को और यस्ट्रो चार्ज लगा दीजिए प्रोसीजर क्या करना है बिगर कपड़ा गीला किये यसी आई स्टेंड रिमोर लगा देना है बॉटल के टोक से रगड़ देना है थोड़ा उसके बाद में एक्सल स्टेंड रिमोर लगा देना है और बॉटल के टोक से रगड़ना है यह देख सकते हैं कि इसको हमें ड्रश लगाने की तक जरूरत नहीं पड़ी यह बिल्कुल निकल गया है आप बिल्कुल निकल सकते हैं यस यह और एक्सल इसके भरोसे पे यह देख सकते हैं बिल्कुल निकल गया अब बारी है इस दाग की आईल पेंड का दाग होगा या आईल बॉंड का दाग होगा कोई टेंचन नहीं पहले यस याई यस याई लगा के बॉटल के टोक से रगड देते हैं थोड़ा कपड़ा पिसल न जाए इसके साब से तिरी एक्सल स्टेंड रिमुवार आपके पास अगर परफेक्ट केमिकल होते है तो सेकंडों में डाग निकल जाते हैं परफेक्ट दाग निकल जाते हैं कोई मेहनत नहीं करना पड़ती देख सकते हैं हमने ये दाग निकल दिया बिल्कुल ऑईल पेंट के दाग जल्दी निकलते नहीं है फिर भी इसको हमने निकल दिया और हम क्या करते हैं मान लिजे 5 परशंट 10 परशंट आगर दाग रहे भी जाता है तो यही क्रिया हम डबल करते हैं और कस्टमबर को 100 परशंट निकालके दे देते हैं तो दोस्तों आभी हमने यह देख सकते हैं निकल गया है यह बाच परशंट रहे गया है तो फिर इसको हम दूसरे बारे में करेंगे और निकालके ही दे देंगे उसी की तरह यह आईल पेंट के दाग होते हैं यह हर्ड होते हैं निकलते नहीं है फिर भी हम निकालके दे देंगे पहले यह सी आई फिर एकसल कोई दूसरा केमिकल जोड़ के दे देख लेते हैं यह क्या है यह सी आरेटी है हमने तीसरा केमिकल भी जोड़ा है क्या कुछ अलग फाइदा होता है इसलिए तो दोस्तो हां बिल्कुल हाइदा हो गया है तीसरा केमिकल जोड़ने से एकस्पेरिमेंट करते रहना पड़ता है चलो आभी इसके दूसरे दाख पे तीसरा केमिकल जोड़ेंगे यह देख लेजिए पहले यस्सी आरेटी एकस्पेरिमेंट करते रहते हैं हमने यस्सी आरेटी जोड़ दिया फिर यस्सी आई फिर एकसल हाँ बिल्कुल निकल गया है यस्सी आरेटी जोड़ दिया तो देख सकते हैं यह बिल्कुल ही निकल गया है एक बारे में ही दूसरे बारे में तक करने की जोरुरत नहीं तो यह ग्रीस के स्टेन है ग्रीस के दाक के लिए पहले इसको टार्गेट करते हैं कपड़ा बेगर गेला कि यह यस्सी आई ग्रीस के लिए परफेक्ट सुलूशन है हमारे पास वैसे तो सभी दाग हम परफेक्टली निकाल सकते हैं कौन से भी कपड़ा हो रंगिन हो सपेद हो कोई टेंशन नहीं है यह देख सकते हैं ग्रीस का दाग निकल गया अभी इस डाग को टार्गेट करते हैं पहले यस्सी आई बीगर कपड़ा गीला किये फिर एक्सल ग्रीस के दाग में यस्सी रेटी जोडने की कोई जरूरत नहीं है देख सकते हैं यह बिल्कुल निकल गया है फिर एक्सल और यह देख सकते हैं कि यह बिल्कुल दाग निकल गया है अब हम इस डाग को टार्गेट करेंगे यह दाग को भी टार्गेट कर दिया हमने देख सकते हैं यह भी निकल गया अगर एक एक दाग को टार्गेट करते हैं तो जल्दी निकलता है जैसे कि यह इसको पहले यस्सी लगा दिया बॉटल के टोक से रगड दिया तो देख लिजिए बिल्कुल निकल जाता है देख लिजिए यह बिल्कुल निकल गया अभी इसको टार्गेट करते हैं यह देख लिजिए अभी इसको टार्गेट किया और यह भी दाग निकल गया ग्रीस का पुराना दाग हो ताजा दाग हो रंगिन कपड़े पे हो सपित कपड़े पे हो बिल्कुल निकल जाएगा 100% निकल जाएगा आपने लॉंड्री में आप ग्यारांटी देख सकते हैं यह सिए और एक्सल के भरोसे पर तो दोस्तो इसी तरह का आपका लॉंड्री नॉलेज बढ़ाने के लिए देखते यह लॉंडरी नॉलेज आइंड केमिकल्स जय हिन जय भारत दोस्तों हमने ब्लड स्टेन निकल लिए है ब्लड स्टेन आगर ताजा है यानि कि मतलब कितने भी दिन पुराना हो मगर उसको वाश नहीं किया तो यह एक्सल से ही इजी निकल जाता है और वाश करकर के उसको ब्ल स्टेन रिमोर से ब्लड के डाग बिलकुल निकल जाते है कितने भी बार पुराने हो मगर उसको वाश नहीं किया गया ऐसे दाग एक्सल स्टेन रिमोर से बिलकुल निकल जाते है अगर उसको वाश किया है वाश करकर के वो ब्लड स्टेन ब्लैक पड़ गया है तो इसी तरह के दाग निकालने के लिए हम CS6040 यूज़ करते हैं और 100% निकाल के दे सकते हैं देख लिजिए बलड स्टेन बहुत इजी निकल जाता है एक्सल स्टेन रिमोर से बिगर कपड़ा गिला किये एक्सल स्टेन रिमोर से रिमोर लगा दो बोटल के टोक से रगड़ो बिलकुल निकल जाएगा